तो इस वरिफ गाइज वेलकम बाक टू एइज के व्लाग तो फ्रेंड्स जबी भी आप आपके स्मार्टफोन को एक दिन आपके काम से पुरा यूज करते हैं मतलब गेम्स खिलते हैं या किसी और काम से यसे जादा देर यूज करते हैं और यह थोरी देर में स्लो होने लगत भीना पर्वा करके लेसे यूजर कर जाते हैं और एक दो साल बाद अब देश्कते हैं यह काफी श्लो हो चुका है और आप शे बील्कुल भी इस्तीय मैं कर सकते आपकर काम के लिए और आप सोचते हैं कि आपको को एक नया फोन चाहिए ज्यादा रहें बाला जो आपके काम को अच्छी तरीके से करेगा और आपके फोन तो फस्ट हो गाई आपके फोन को ज्यादा दे देन यूजस कर सकते हैं यह इसको आप एक और और वार तीन-चार साल तक फास्ट ली आज में एक ट्रिक बतने जयरा हूं इन 3 clicks आप इस phone को बहुत ही fast बना सकते हैं बहुत तो नहीं पर 3-4 साल को काम चलाने के लिए आप काफी ज़्यादा smart बना सकते हैं Smart भी और fast भी So friends आप इस वीडियो को पूरा देखते रहे हैं और मैं आपको बताऊंगा कैसे आप आपके smartphone को smart बना सकते हैं और काफी ज़्यादा fast बना सकते हैं जिससे आपके phone का lifetime बढ़ेगा So friends मेरा नाम है Showmark और आप देख रहे हैं HK Vlogs So friends चलिए शूरू करते हैं So friends इस trick को करने के लिए आपको सबसे पहले आपका settings में जाना होगा उसके बाद इस trick को आपको पूरा करने लिकला आपके phone में developers option को चाहिए होगा और अगर आपके phone में ये नहीं है तो सबसे पहले आप about phone में जाएए और फिर यहाँ पे build number नाम का एक option है आप देख सकते हैं इसमें आप 3-4 बार ऐसे click कीजिए यह लिखे रहा है कि मैं पहले से developer हूँ इसके क्लिक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है तो जब आप क्लिक करेंगे आपके phone में याप एक developers option में आजाएगा आप इसको open कर लीजिए open करने के बाद आप slide करते करते इस यहां पर पहुचेंगे यहां रिखा होगा window animation scale transition animation scale animated duration scale so friends आप देख सकते हैं यह one पर set है one x आप देख सकते हैं तीनों में one x पर set है so friends यह आपकी phone को graphics को adjust करता है और देखिए अगर आप गलती से भी इसे ज्यादा x पर कर देते हैं तो आपका phone super slow हो जाएगा आप काम ही नहीं कर पाएंगे इसमें और गलती से आप अगर अंजाने में कर भी देते हैं तो आपको पता भी नहीं चलेगा आपका phone क्यों slow हो और आप इसको कहेंगे कि आप यह phone अच्छा नहीं है और आप इसे change करनेगे पर फ्रेंट्स यह इसकी वज़े से हो रहा है क्योंकि आप शायद आपने इसका x बढ़ा दिया मतलब 2,5,10 कर दिया 10 कर यह तो आपका phone चलेगा ही नहीं मतलब इतना slow हो जाएगा मतलब यह 100 RAM,100 MB RAM ऐसा हो जाएगा जबकि आपका phone 64 GB का RAM है तो फ्रेंट्स अगर आपको आपका phone थोड़ा fast बनाना है तो आप इसको 0.5 में search कर सकते हैं और इसको direct off भी कर सकते हैं मैं प्रेफर करूंगा आप आफ कर दीजे इन तीनों को आफ कर दीजे तो आपका phone यह super fast हो जाएगा देखिए कितना fast हो गया यह जट से open हो रहा है जस्टे close हो रहा है और फ्रेंट्स में एक और चीज़ दिखा तो अगर आप इसको गलती से भी 2X व्या उसके जादा पर सेट कर देखिए थोड़ा slow होने लगा है देखिए यह slow हो गया पुरस देखिए यह बंद होने में कितना time ले रहा है फिर open करने में भी कितना time ले रहा है मतलब अगर गलती से भी यह बढ़ जाएगा आपके हाथों से तो आपका phone super slow हो जाएगा मतलब आप use ही नहीं कर पाएंगे आप इसको off करके रखता हूं और देखिए आपका phone कैसे fast हो गया आप कोई भी गेम खेल सकते हैं इसमें इसमें लाइटिंग का थोड़ा है मैं आप से मापने मांगा जाता हूं मेरे स्क्रीन में वो सपोर्ट नहीं कर रहा था तो फ्रेंज मैं आप से एक और चीज़ कहना जाता हूं कि कई पूराने phones में ये काम ही नहीं करता जैसे कि आप अगर इसको off directly करते आपका screen स्क्रीन उनके color change हो सकता है आपका screen हैंग हो सकता है तो फ्रेंज मेरे रिक्मेंशन नहीं हो कि आप इसे पूरा ना आफ करके भी 0.5 कर दीजिए तो आपका phone smoothly चलेगा और आप इसको काफे ची तरीके से काफी साल यूज कर जाकता है देखें अब ये अभी भी smartly काम कर रहा है कोई problem नहीं है इसमें कि जल्दी open होड़ा है किछी भी काफी सारे app भी open होड़ा है और slide भी तरीके से होड़ा है और काफी कुछ भी तो फ्रेंड्स आप इसको 0.5 एक्स पर भी सेट कर सकते हैं और अगर आपका phone आफ पे support खाता है मतलब अगर आप इसे आफ करते हैं और कोई भी problem नहीं आता है तो आप इस आफ में इसको यूज कर सकते हैं कोई भी problem नहीं आएगा तो फ्रेंड्स अगर आप आप में आपका phone support करता है आप आप कर सकते हैं या फिर 0.5 एक्स पर इसे सेट कर सकते हैं यह आपका phone को काफी जादा smart बना देगा और इसकी मतलब से आपका phone का life span काफी बर जाएगा और आप इसको 4-5 साल तक यूज कर सकते हैं और इससे जादा अगर आपका phone इसे support करता है अच्छी तेरी केसे और नहीं तो आपको change करना पड़ेगा कोई फाइदा नहीं करनेगा पर अगर support करता है तो आपके लिए अच्छी बात है आप इसको try कीजिए और मज़े कीजिए fast phone का आपको ये ट्रिक क्याता लगा मुझे जरूर बताईगा और मैंने आपको दिखाया कैसे तीन क्लिक में आपके फोन को कैसे faster बना सकते हैं और मैं आपसे एक और बात कहना चाहता हूँ कि आप अगर आफ मोट पे आपका फोन सपोर लेता है तो ही कीजिए या फिर आपका फोन थोड़ी गरबर कर सकता है तो फ्रेंज अगर आपका फोन सपोर नहीं भी करता है आप 0.5x फे रख सकते हैं वह आपके लिए बहुत ही कामका होगा और आपका फोन स्लो से काफी fast हो जाएगा और वीडियो से वेला देखने के लिए और यहां पे सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फ्रेंज फॉर नाओ बाइबाइब